Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? तो चलिए आज हम बनाएंगे चना दाल की बर्फ़ी। तो फ्रेंड्स, चना दाल के हलवा तो आपने बहुत बार बना कर खाया होगा, तो आज हम बनाएंगे बर्फ़ी, एकदम टेस्टी, एकदम स्वादिष्ट और फ्रेंड्स बिल्कुल परफेक्ट तरीका मैं बताऊंगी, जिससे कि आपकी जो चना दाल की बर्फ़ी है बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो चलिए देरी किस बात की, फटाफट रेसिपी को हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर चना दाल की बर्फ़ी बनाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है ना कि यहाँ पर आपको चना दाल ले लेना है। तो यहाँ पर अब आप मेजरमेंट का बिल्कुल अच्छे तरीके से ध्यान रखें। जैसे कि मैंने यहाँ पर लिया है ढाई सौ ग्राम चना दाल। यहाँ पर आप क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने मेजरमेंट का ध्यान रखने के लिए इसलिए बोला है क्योंकि जितना आपको चना दाल लेना है उसी के हिसाब से हम आगे की मेजरमेंट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर अब मैंने क्या किया है ना कि पानी डाला है और अच्छे तरीके से इसको वॉश कर लेना है, क्योंकि ये आप देख ही सकते हो इसमें कितने जो भी गंदगी वगैरह रहेंगे वो सारे निकल जाएंगे। तो बिल्कुल आपको क्लीन कर लेना है, कुछ भी गंदगी वगैरह इसमें नहीं रहने देना है। और ये देखिए बिल्कुल ना साफ़ कर लेना इस तरीके से। जैसे मैंने अभी दोबारा पानी डाला, बस तीन से चार बार आपको धो लेना है। और देखिए लास्ट में जब मैंने पानी डाला यहाँ पर तो बिल्कुल क्लीन दिखाई दे रही है आर पार, बिल्कुल इस तरीके से साफ़ होनी चाहिए। तो चलिए अब क्या करना है आपको नेक्स्ट प्रोसेस कि यहाँ पर आपको एक कुकर ले लेना है और जो भी हमने अभी चना दाल को अच्छे तरीके से वॉश किया था बस उसको डाल देना है। अब बारी आती है यहाँ पर पानी डालने की। तो जितना आपने चना दाल लिया है उसका डबल आपको पानी यहाँ पर ऐड करना है। और बस अब हमें क्या करना है कि अच्छे तरीके से ढक्कन को बंद कर देना है और इसमें कम से कम लो फ्लेम पर आपको पाँच सीटी इसके लगाना है। पाँच सीटी में बिल्कुल अच्छे तरीके से चना दाल गल जाएगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको ध्यान रखना है ना कि पानी की क्वांटिटी यहाँ पर थोड़ी सी ज़्यादा हो जाए तो चलेगी, लेकिन कम बिल्कुल भी नहीं। और देखिए पाँच सीटी के बाद मैंने यहाँ पर अच्छे से इसको निकाल दिया ढक्कन को। और अभी आप देख ही सकते हो जो चना दाल है हमारा बिल्कुल अच्छे तरीके से ये गल चुका है। और जब आप इसे हाथों से प्रेस करेंगे ना थोड़ा सा, तो ये खुद ब खुद अच्छे से प्रेस होने लगेगी। और अगर आपको लगे कि थोड़ी सी और ये हमारी दाल पकेगी तो आप इसमें एक या दो प्रेशर और लगा देना। और बस अच्छे तरीके से इसको मैश कर लेना है। ये देखिए अब आपको क्या करना है अगला प्रोसेस कि यहाँ पर आपको एक कढ़ाई ले लेना है। मैंने यहाँ पर भारी तले की कढ़ाई का इस्तेमाल किया है। यहाँ पर पहले हमने डाला है रिफाइन ऑयल और स्वाद अनुसार के लिए यहाँ पर हम दो चम्मच डाल देंगे घी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम ज़्यादा घी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे। यहाँ पर हम जितना कम घी का इस्तेमाल कर सकते हैं उतना करेंगे। और देखिए यहाँ पर जो हमने लिया है, जो हमने अच्छे तरीके से मैश करके रखा था चना दाल को, इसमें डाल देना है और बस इसको अच्छे से चलाना है। तो यहाँ पर फ्लेम को आप मीडियम रखें। मीडियम फ्लेम पर आपको कम से कम पंद्रह मिनट के लिए इसको पकाना है ताकि इसका जो कच्चापन है बिल्कुल अच्छे से दूर हो जाए। तो फ्रेंड्स ये प्रोसेस बहुत ज़रूरी है क्योंकि चना दाल में जो भी कच्चापन रहेगा उसको अच्छे से भूनने से वो गायब हो जाएगा। तो अभी आप देख ही सकते हो इसका टेक्सचर कैसा है।
और आप आपको इतना भूनना है कि देखिए बिल्कुल इस कंसिस्टेंसी में आ जानी चाहिए। तो इससे क्या हुआ कि एक तो चना दाल का हमारा जो कच्चापन था वो भी दूर हो गया, इससे खुशबू जो है बिल्कुल सौंधी आती है। और देखिए यहाँ पर ना अब हम चीनी ऐड करेंगे। तो ध्यान रखना है आपको कि अच्छे से सुखाने के बाद ही आपको चीनी ऐड करना है यहाँ पर। अब बारी आती है कि चीनी कितना ऐड करें ताकि जो हमारा चना दाल का बर्फ़ी है बिल्कुल परफेक्ट मीठी हो। तो जितना आपने चना दाल लिया था उतना ही आपको चीनी भी ऐड करना है। तो जैसे मैंने यहाँ पर ढाई सौ ग्राम चना दाल लिया तो उतना ही आपको ढाई सौ ग्राम चीनी भी लेना है। और देखिए जैसे आपने चीनी डाला बस दो तीन मिनट के बाद ना बिल्कुल इस तरीके से मेल्ट हो जाएगी और दाल में बिल्कुल बढ़िया तरीके से घुल मिल जाएगी। तो बस अब थोड़ा देर चलाने के बाद यहाँ पर कुटी हुई इलायची डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर तीन से चार कुटी हुई इलायची ली है, बस उसको डाल दिया है मैंने। अच्छे से इसको मिक्स कर देना है। और देखिए अब मिक्स करने के बाद यहाँ पर फ्रेंड्स करना कुछ भी नहीं है। और हाँ, अगर आप चाहें तो यहाँ पर अपने मनपसंद के ड्राई फ्रूट भी छोटे-छोटे बारीक टुकड़ों में कट करके डाल सकते हैं। तो बस अच्छे से इसको सुखा लेना है और इतना सुखाना है कि यहाँ पर देखिए कढ़ाई छोड़ने लगे। इस तरीके से जब कढ़ाई छोड़ने लगे तो समझिए रेडी हो गया है। और देखिए यहाँ पर फटाफट मैंने यहाँ पर एक बर्तन में बस इसको प्रेस कर दिया अच्छे से। और यहाँ पर मैंने थोड़े से ऊपर से ड्राई फ्रूट डाल दिए हैं, क्योंकि मैं यहाँ पर बर्फ़ी बना रही हूँ तो बिल्कुल अच्छे तरीके से इसको सेट कर देंगे। इसको छोड़ देंगे हम एक घंटे के लिए ऐसे ही। चाहे तो आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं ताकि ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाए। और बस अब हम इसकी कटिंग कर देंगे। यहाँ पर आप अपने मनपसंद के शेप में कटिंग कर सकते हैं फ्रेंड्स। और ये जो हमारा चना दाल का बर्फ़ी है बिल्कुल बनकर रेडी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इसमें कोई भी मेहनत नहीं है, बहुत ही आसान तरीका मैंने बताया है और बहुत ही आसान से आप बना सकते हैं इसको। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करना इस रेसिपी को मेरे बताए हुए तरीके से। इसमें हम ज़्यादा घी का भी इस्तेमाल नहीं करेंगे। और फ्रेंड्स ये देखिए आप, है ना, बिल्कुल मस्त हमारी बर्फ़ी बनकर तैयार हुई है। यहाँ पर मैं आपको ये देखिए दिखा रही हूँ, एकदम सॉफ्ट नरम और खाने में फ्रेंड्स बहुत ही स्वादिष्ट। तो इस रेसिपी को ना आप एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई करिएगा। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और फ्रेंड्स ये देखिए आप, जैसे मैंने अभी तोड़ कर दिखाया आपको, एकदम नरम मुंह में घुल जाने वाली बर्फ़ी है। तो इसे तो एक बार बनाना बनता ही है। ये देखिए आप। तो फ्रेंड्स जैसे मैंने बताया बिल्कुल वैसे आप बनाइएगा, बिल्कुल परफेक्ट बनेगी, ख़राब बिल्कुल भी नहीं होगी, एकदम बढ़िया, एकदम स्वादिष्ट बनकर तैयार होगी। तो चलिए मिलते हैं हम ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।